हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आज हम factor affecting equilibrium constant and question asked in previous examination based upon it, इसके बारे में बात करने वाले हैं कि Equilibrium constant को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं और प्रीवियस नीट और आईआईटी एग्जाम्स में इसके बेसिस पे क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो फैक्टर है जो Equilibrium constant को अफेक्ट करता है वो है अपना पहला फैक्टर है टेम्परेचर। टेम्परेचर ये आप याद रखेंगे, टेम्परेचर कैसे इफेक्ट करता है। जो Equilibrium constant होता है उसको अपन के से रिप्रेजेंट करते हैं और सपोज हमारे पास में टेम्परेचर टी वन और टी टू टेम्परेचर है, जिसके ऊपर के वन Equilibrium constant है और टी टू टेम्परेचर पे के टू Equilibrium constant है। So we have to find the relation between K one and K two. तो ये के वन एंड के टू के बीच में जो रिलेशन है उसका फॉर्मूला अपने को डायरेक्टली याद करना है। फॉर्मूला होता है log of K two upon K one is equal to delta H upon two point three zero three R into ये आएगा T two minus T one upon T one T two. तो याद करने के लिए आप ये देख सकते हैं के टू ऊपर आ रहा है तो यहाँ पे टी टू ऊपर आ रहा है, T two minus T one, इस तरह से याद कर सकते हैं। यहाँ पे ये क्या क्या यूज़ किया गया है यहाँ पे लिख सकते हैं। के टू है equilibrium constant at temperature T two और के वन है आपके पास में equilibrium constant at temperature T one. Delta H क्या है, change in enthalpy, change in enthalpy ये अपने को क्वेश्चन में दी हुई होती है अगर के वन और के टू की वैल्यू कैलकुलेट करवाना चाह रहा है। ये वैल्यू जनरली जो है अपने पास में कैलोरी या जूल में होती है। और आर है आपका, सभी को पता है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, ठीक है। दूसरा जो फैक्टर है जिसके बेसिस पे मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो फैक्टर है अपना स्टोइकियोमेट्री ऑफ द रिएक्शन। क्या है? Stoichio stoichiometry of the reaction. क्या है स्टोइकियोमेट्री? इसमें हम बात करते हैं सबसे पहले सपोज आपके पास में एक रिएक्शन दी हुई है A is in equilibrium with B, इसका Equilibrium constant है के वन। अगर इस रिएक्शन का Equilibrium constant के वन है और अगर एक रिएक्शन अपने को दी हुई है A is in equilibrium with B और हमारे से इसका Equilibrium constant पूछा जाए क्या होगा, तो आपको ट्रिक ये है इसकी, डायरेक्टली आपको याद करना है कि अगर हमने यहाँ पे इसको और इसको एनालाइज करें, इन दोनों रिएक्शंस को देखें अपन, तो पहली वाली रिएक्शन को मैंने बदल के उल्टा लिख दिया। तो Equilibrium constant क्या होता है, जब रिएक्शन को रिवर्स कर दिया जाता है तो Equilibrium constant इनवर्स हो जाता है। ये अगर अगर Equilibrium constant के टू है, इस रिएक्शन के लिए के टू हो जाएगा वन अपॉन के वन। क्या हो जाएगा, वन अपॉन के वन। अगर रिएक्शन को मैंने रिवर्स कर दिया, रिएक्शन को मैंने रिवर्स कर दिया तो Equilibrium constant है वो नया Equilibrium constant है वो इनवर्स हो जाएगा, मतलब one upon whatever the value of initial value उसका रेसिप्रोकल हो जाता है। तो ये हो जाएगा एक। दूसरा जो है वो हमारे पास में है, अगर ये रिएक्शन है suppose A is in equilibrium with B और इसका Equilibrium constant दे रखा है मेरे को के वन, अगर ऊपर वाली रिएक्शन को मैं एन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो जो मेरा नया Equilibrium constant है, नया Equilibrium constant है वो पुराने वाले Equilibrium constant की पावर एन हो जाता है। वापस सुन लीजिएगा, अगर किसी भी रिएक्शन के लिए Equilibrium constant के वन है, अगर उस रिएक्शन को किसी वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो नया वाला Equilibrium constant है वो पुराने वाले Equilibrium constant की पावर एन हो जाता है। I think you got it. इसी तरह से थर्ड फॉर्मूला अपने पास में है, अगर एक रिएक्शन है उसका Equilibrium constant है के वन, दूसरी रिएक्शन है हमारे पास, कोई भी रिएक्शन सपोज मैंने लिख ली, ये रिएक्शन लिख दी, दूसरी रिएक्शन है उसका Equilibrium constant है के टू, और अगर पूछ ले आपसे थर्ड रिएक्शन है suppose A plus C is in equilibrium with B plus D, इसका Equilibrium constant के थ्री क्या होगा। तो देखिए आप पहली वाली इक्वेशन को देखेंगे और दूसरी वाली इक्वेशन को देखेंगे तो क्या किया गया है, पहली और थर्ड इक्वेशन को लाने के लिए क्या किया गया है, पहली इक्वेशन को और दूसरी इक्वेशन को सिंपली ऐड कर दिया गया है। जब दो रिएक्शन को ऐड कर दिया जाता है तो उनके Equilibrium constant आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं, उनके Equilibrium constant आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं। तो नया जो Equilibrium constant है वो आ जाएगा K one multiplied by K two. ये हो गए अपने पास में फैक्टर अफेक्टिंग, और इसके बेसिस पे जो क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस एग्जामिनेशन में बहुत ही सिंपल है। आप ये तीन फॉर्मूले हैं बेसिकली, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। ये क्या क्या चीज़ें की हैं आपने, इसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछे गए हैं और एक नहीं दो नहीं बहुत बार ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। जैसे अगर मैं बात करूं, एक क्वेश्चन लेना चाहूँ प्रीवियस एग्जाम का, तो देखिए एक क्वेश्चन मैंने लिया, ये क्वेश्चन है अपने पास में। क्वेश्चन क्या कहता है, if the equilibrium constant for N two and O two is two N O is K. ये रिएक्शन दे रखी है हमें, ये रिएक्शन दी हुई है और इसका Equilibrium constant दे रखा है के, और दूसरी रिएक्शन दी हुई है half of N two plus half of O two is in equilibrium with N O gas will be. ये क्वेश्चन पूछा गया है, नीट एग्जाम में पूछा गया था ये क्वेश्चन, और बहुत ही क्वेश्चन सिंपल है, आपको समझ आ गया होगा कि ऊपर जो इक्वेशन है, ऊपर जो इक्वेशन है उसका हाफ कर दिया गया, ऊपर जो इक्वेशन है उसका Equilibrium constant के है और नीचे जो रिएक्शन है उसको मैंने हाफ से मल्टीप्लाई कर दिया। देख लीजिएगा आप, ऊपर वाली रिएक्शन के यहाँ पे टू था, इसको हाफ करेंगे तो ये बना जाएगा। तो जब एन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो पावर एन चली जाती है। तो पहले वाले इक्वेशन का Equilibrium constant के था, तो किससे मल्टीप्लाई किया, हाफ से मल्टीप्लाई कर दिया तो पावर हाफ आ जाएगी, तो ये ऑप्शन, ऑप्शन हो जाएगा। डायरेक्टली क्वेश्चन सोल्व हो गया, देखिए कितना आसान है। ऐसे ही अगर एक और क्वेश्चन लेना चाहें अपन, तो क्वेश्चन है आपके पास में, देखिएगा, given that equilibrium constant for the reaction, reaction दी हुई है आपको, एस ओ टू ये सारे गैसेस फॉर्म में है, प्लस ओ टू ये गैस है, इक्विलिब्रियम में है, to S O three gas के साथ में, इसका Equilibrium constant है, उसकी वैल्यू दे रखी है टू सेवेंटी एट। ठीक है जी। What will be the equilibrium constant for the following reaction. हमें एक रिएक्शन दी हुई है S O three gaseous form में, इक्विलिब्रियम में है, S O two plus half of O two, ये सब गैसियस फॉर्म में है। ठीक है जी, इसका Equilibrium constant हमें पूछा है। तो आप पहली इक्वेशन को और दूसरी इक्वेशन को थोड़ा एनालाइज करें तो क्या पाएंगे कि जो पहली वाली जो इक्वेशन है और जो दूसरी इक्वेशन है, तो पहली जो इक्वेशन है उसको एक बार तो रिवर्स किया गया है, क्योंकि देखिए एस ओ थ्री यहाँ पे प्रोडक्ट की साइड में है, यहाँ पे रिएक्टेंट की साइड में है। एक बार तो इसको रिवर्स किया गया है, फर्स्ट स्टेप तो क्या किया गया है, रिवर्स, और सेकंड स्टेप क्या किया गया है, इसका पावर, अ, सामने इसकी, अ, कोफिशिएंट दो था और यहाँ पे इसका कोफिशिएंट कितना है, वन है। तो अगर आप रिएक्शन को रिवर्स करते हैं तो नया जो Equilibrium constant आता है वो क्या हो जाता है, इन्वर्स हो जाता है, शाबाश, रेसिप्रोकल हो जाता है, ये जो हमें अभी बताया था। और अभी क्या किया है, इसकी पावर, अ, कोफिशिएंट दो था और यहाँ पे इसका कोफिशिएंट कितना किया गया है, वन। इसका मतलब जो कोफिशिएंट दो था उसको हाफ से मल्टीप्लाई किया गया होगा, हाफ से मल्टीप्लाई किया गया तभी तो इसका कोएफिशिएंट वन आया। तो इस पूरी रिएक्शन को हमने हाफ से मल्टीप्लाई किया, तो अगर रिएक्शन को हाफ से मल्टीप्लाई करते हैं तो Equilibrium constant की पावर भी हाफ हो जाएगी। तो यही आपका ऑप्शन हो जाएगा। अगर इसको सोल्व करते हैं तो ये वैल्यू आपके पास में जो आती है वो लगभग आती है six point zero into ten raise power minus of two. क्या ऐसा कोई ऑप्शन है? ऑप्शन नहीं दिया हुआ है तो यही आंसर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी पूछा गया था आपसे, बिल्कुल आसान है, आप इस तरह के सवालों को आसानी से कर सकते हैं इन फॉर्मूले के बेसिस पे। और ये क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, एक बार नहीं बार बार पूछे जाते हैं ये सवाल। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है प्रीवियस एग्जाम में, जेई में पूछा गया है ये सवाल। क्वेश्चन क्या है देखिए, the equilibrium constant for the reaction, ये रिएक्शन दी हुई है हमें, एक बार लिख लेते हैं, N two plus O two सारे गैसियस फॉर्म में है, gives you two N O T temperature पे, और Equilibrium constant की वैल्यू दे रखी है four into ten raise power minus of four. अब हमें equilibrium constant value of K C पूछा है किस रिएक्शन के लिए, ये रिएक्शन लिख लेते हैं एक बार, N O plus N O is equilibrium with half of N two plus half of O two, सारे गैसेस फॉर्म में, सेम टेम्परेचर पे बातें हो रही है, तो इसका जो के आएगा उसकी वैल्यू पूछी है। बिल्कुल सिंपल है, आप देखेंगे इस रिएक्शन को और इस रिएक्शन को एक बार वापस आप एनालाइज करके देखें तो क्या किया गया है, यहाँ पे ये जो प्रोडक्ट था एनओ यहाँ पे रिएक्टेंट साइड में है, इसका मतलब पहला स्टेप तो क्या किया गया होगा, रिएक्शन को <clears throat> reverse किया गया होगा। रिवर्स करेंगे तो के की जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, इनवर्स हो जाएगी, जैसे पीछे क्वेश्चन में किया था हमने, ये इनवर्स हो गई। लेकिन ये वाली इक्वेशन और ये वाली इक्वेशन ये नहीं है, सवाल ये पूछा है अपने से, तो क्या किया गया वापस, यहाँ पे एनओ का कोएफिशिएंट वन है, यहाँ पे एनओ का कोएफिशिएंट दो है, इसका मतलब इस पूरी रिएक्शन को किससे मल्टीप्लाई किया गया होगा, हाफ से मल्टीप्लाई किया होगा। देख लीजिएगा, हाफ से इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कैंसिल हो जाता है, यहाँ से हाफ से मल्टीप्लाई करते हैं तो देखो हाफ आ जाता है ऊपर की तरफ, इसको हाफ से मल्टीप्लाई करते हैं तो देखो ये भी हाफ आ जाता है। इसका मतलब अब इस रिएक्शन को हाफ से मल्टीप्लाई किया गया, अब किसी रिएक्शन को अगर हाफ से मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका Equilibrium constant की पावर भी हाफ हो जाएगी। इसका मतलब Equilibrium constant जो नए वाला है वो आ जाएगा आपके पास four into ten raise power minus four की raise to the power minus raise to the power half.
इसको सोल्व करेंगे क्या आएगा ये वैल्यू, देखिएगा ये ten raise power minus four है, ऊपर लिखेंगे तो फोर होगी ये वैल्यू, और नीचे फोर है, इसकी वैल्यू को two raise to power two लिख सकता हूँ क्या? बिल्कुल लिख सकता हूँ। हाफ, इसको देखेंगे ten raise to power four raise to power half divided by two raise to power two की, ये मल्टीप्लाई बाय हाफ, हाफ से हाफ कैंसिल हो गया तो ये तो वैल्यू आ गई टू, इसका टू से मल्टी टू से कैंसिल हो गया, ये वैल्यू आ गई ten raise power two means hundred, इसको कैंसिल करेंगे hundred by two means fifty, fifty is the answer. इस तरह से आप बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, बहुत बार पीछे प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं, ये ट्रिक्स आप याद कर लीजिएगा, बहुत हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए। चलिए अगली वीडियो मिलते मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू।